दोस्तो वायरखलिक में आपका स्वागत है आज हम आपको दिखाने चा रहे हैं आपदा को अबसर में तबदील करने वाले लोगों की कहानी एक मघरूर विधाय की करतूत गजराज ने कैसे किया गड़पती बपा का स्वागत स्टूडेंट्स ने अपने टीचर्स को पेड़ पर क्यो बाधा और आखर में एक ऐसे नन्हे मासूम की प्रेना दायक कहानी जिसे देखकर आपकी आखों में खुशी के आसुआ जाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं वायरल क्लिक का सिलसिला लेकिन उससे पहले आप वायरल क्लिक को सब्सक्राइब कर ले और घंटी का बटन दबा कर ओल पर क्लिक कर दे ताकि आप कोई अंजानी अनोखी अलबेली वायरल कहानी जानने से चूक न जाएं तो चलिए शुरू किया जाएं दोस्तो मध्यप्रदेश में आपदा में अफसर और मुसीबत में मौका तलाशने का एक शांदार वीडियो सामने आया है मध्यप्रदेश के जबलपुर में भीशन बारिश के बाद गोकुलपुर तलाब ओवरफ्लो हो गया ऐसे में बाड से तरस्त लोग पुल पर खड़े हो गए और उन्होंने जाल पहला कर मचलिया पगड़ना शुरू कर दिया इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि पचासों लोग हाथों में जाल लेकर खड़े हुए हैं और बहते हुए पानी में मचलिया पकड़ रहे हैं तलाब में पानी का स्तर इतना जादा बढ़ गया है कि पुल पर खड़े होने के बावजूद ये लोग कमर तक दूबे हुए नजर आ रहे हैं लेकिन इसके बावजूद जान का जोखिम उठा कर ये लोग मचलिया पकड़ रहे हैं बाड आने पर सबसे ज्यादा संकट खाने का हो जाता है ऐसे में ये लोग मचलिया पकड़ कर भोजन का इंतजाम कर रहे हैं तो हुआ न ये आपदा में अफसर तलाशने जैसा का फिलहाल ये तस्वीरे शोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है और लोगों को खासी पसंद आ रही है दोस्तों देश भर में गणेश चतुर्थी की धूम देखी जा रही है लोगों ने अपने घरों में गणपती पपा की मूर्तिया स्थापित की है ऐसे में एक बहतरीन वीडियो शोशल मीडिया पर वाइरल हुआ है जिसमें आप एक हाथी को गणेश भगवान को माला चड़ाते हुए देख सकते हैं आप देख सकते हैं कि गणेश उत्सव पर निकाली गई शोभायात्रा में गजराज श्री गणेश भगवान का माल्यार पन कर रहे हैं इस हाथी ने गणेश महराज को माला पहनाने के बाद अपनी सून उठा कर उन्हें श्रद्धा से प्रणाम भी किया इन तस्वीरों ने शोशल मीडिया पर थूम मचा रखी है और हजारों लोगों ने इन्हें फेस्बुक ट्वीटर समेथ तमाम शोशल मीडिया प्लैटफॉर्म पर शेयर किया है दोस्तों अब हम आपको दिखाने चा रहे हैं सत्ता के नशे में चूर करनाटक के भाजपा विधायक अरविंद लिम्बावली की तस्वीरे विधायक सहब ने अपने पास फर्याद लेकर आई एक पहिला के साथ दुर्विभार किया और गाली गलोच किया आप देख सकते हैं कि भाजपा विधायक अरविंद महिला से उसका शिकायत पत्र छीन लेते हैं और उसे भला बुरा कह रहे हैं उन्होंने महिला से गाली गलोच किया और अपने सेक्योरिटी आफिसर से महिला के खिलाफ कारवाई करने को कहा इसके बाद महिला को थाने ले जाया गया और पे इंतेहा परिशान किया गया चुनाओ के दौरान लोगों के पैर पकड़ पकड़ गर वोट मांगने वाले ये निता जब जीज जाते हैं तो पबलिक के साथ ये कैसा वरताओ करते हैं आप देख सकते हैं ये भाजपा के वही मगरूर विधायक हैं जिनकी बेटी ने तीन महीने पहले सरे आम एक ट्रैफिक पुलिस कर्मी के साथ काली गलोच किया था और अपने रुत्वे को दिखाते हुए कहा था कि तू जानता नहीं है कि मैं कौन हूँ इन महतर्मा ने अपना VBIP स्टेटस दिखाते हुए वर्दी धारी पुलिस कर्मी की सरे आम इज़त उतारी थी उस वक्त मामला बढ़ता देख बीजेपी विधायक अरविन ने आगे आकर अपनी बेटी के किये की माफी मागी थी लेकिन अब तो विधायक साहब ने खुद साल से पहले नहीं उतरता करनाटक में जल्द चुनाव होने वाले हैं हम उमीद करते हैं कि इन सहाब का नशा भी उतर चायेगा दोस्तो हमारे गरंथों में गुरू को इश्वर का रूप बताया गया है क्योंकि गुरू ही इश्वर से सक्षाकार कराते हैं लेकिन अब न वो गुरू रहे हैं और न वो शिष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् गोपी का अंदर अनुसूची जन जाती आवासी उच्छ विद्याले से आई है। माना जा रहा है कि छात्रों का आरोप है कि जातिये दुर्भावना से प्रेरित होकर टीचर्स ने छात्रों को प्रेक्टिकल के नमबर नहीं दिये और जिसकी वजह से ग्यारह चात्रों फेल हो गए। दूस्तों कहते हैं कि किस्मत तो उनकी भी होती है जिनके नहाथ होते हैं और नहाथों पर लकीरे। आप देख सकते हैं इस नन्हे से प्यारे से बच्चे को जो अपने स्कूल में बैठ कर लंच में मिड़े मील खा रहा है। हजारों दुश्वारियों के बावजूद ये मासूम बच्चा स्कूल आ रहा है और पढ़ाई कर रहा है। ये उन लाखों लोगों में उम्मीद की किरन पैदा कर रहा है जो अपनी जिन्दगी की मुश्किलातों में ठक कर मायूस होकर पैट जाते हैं। ये बच्चा हार को जीत में तब्दील करने की एक अनुखी मिसाल कायम कर रहा है। उपरवाले ने बेशक इस मासूम के साथ नाइंसाफी की है लेकिन इसके बावजूद ये बिना किसी को दोश दिये अपने जीवन के मकसद को हासिल करने के लिए उम्मीद की लोगों चलाते हुए आगे पढ़ रहा है। सलाम है इस नन्हे से फूल को और सलाम है इस फूल के माली इसके माबाप को। हम तो उपरवाले से यही दुआ करेंगे कि ये बच्चा जीवन में काम्याबी की अमिट मिसाल कायम करें। दोस्तो ऐसे ही लाचवा वाइरल वीडियो और अनोखी प्रेण अदाय कहानिया देखने के लिए वाइरल क्लिक को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबाएं और आल दबाएं। साथ ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।